है कि यह वेलकम बैक तुमाइच राइड लोक्स मेरा नाम है नौशिन और टाइटल से आपनी देखा ही होगा वाराल है यस वाराल हैं हम सभी ने बहुत साहई देखें गों तो मैंने सुचा चलो ट्राइ करते हैं यह हैक यह वाइरल हैक्ष एक्ट्वल में हैं मतलब यह विक करते हैं या नहीं सो चलो फिदाद फ़र्ड रूडू लेट्स के स्टार्ट विद फर्स्ट वाइरल है अब बादाम को खाना नहीं है तभी तक तो मैं ड्राइप्रूफ्स खाती थी अब चलो इसको लगाते भी है सी यह बादाम बिल्कुल जल गया है सो पहले देखते हैं यह ओ ब्लैक निकल दो रहा है यह थोड़ा सा जल रहा है सो सबसे पहले मैं इससे अपने आइब्रो को सो इससे कुछ फर्क पड़ा जो यह लग तो गया है क्योंकि यह इससे इस बादाम से यह काला काला कालीकशा निकल रहा था अपने निकल रहा है क्योंकि यह जितना था मैंने अपने आइब्रोस में लगा लिया यह फैल सा गया थोड़ा साप देखी है यहां पर तो इसको आपको set करना पड़ेगा में फटाफट इसको set कर लेती हूं यह मेरी without eyebrow आप यह without eyebrow eyebrow थो है now यह without filling eyebrow and यह filling eyebrow साप देखके बताओ दोनों में different क्या इस बादाम ने वक्रा यह काम कर रहा है बट इस हैक के लिए आपको थोड़ा से फट करने पड़े जो आपके नार किना तर फैल जाता है तो इसको दिमूब कर रहा है यह टिने इससे अच्छा तो मैं काजल को हलका अपने हाथ पे लेके इसको फेड आउट करके लगा लूँ वह जादा बैटर रहा है इसको क्या करूं खा लेते हैं इसमोकी फ्लेवर आगया बादाम में वाव चलिए नेक्स्ट हैक दिखते हैं क्या है हम ओके सो अगर हमें कलरफुल आईशेडव लगाना हमाई पास ब्रशेज ना हो सो हम टिशू पेपर को फोल्ड करेंगे अपने आईशेडव पैलेट में कलरफुल आईशेडव पैलेट मैंने ले लिया है इसमें डाल ला है एंड दिस दिस चलो करके देखते हैं सबसे पह देन ब्लू पर्पल आईशेडव पैपर से यह आईशेडव अच्छे से लग पाएंगे इससे बैटर तो होगा कि मैं अपने फिंगर से इसको लगा लूँ सो मैं अपने फिंगर से लगा के आपको दिखाती हूँ अपने अपने इससे मैं कहूं दोनों में फर्रक देखें आप खुद बताओं ठीक है क्या यह हैक वर्क करा रहा है बिल्कुल नहीं एक परसेंट भी अच्छा नहीं लग रहा है यह लगा के कौन बाहर जाना चाहेगा एंड फिंगर की हिल्प से थोड़ा सा बैटर हो अगर हम एक कलर को हेल्प से लगाएं तो आइधिंग यह फिर भी थोड़ा बैटर है यह है कुछ भी दिखा देते हैं मतलब यह उठा के कर लो तो मैं फटाफट इसको दूमोप कर लो कि मैं ऐसे तो कहीं बाहर नहीं जाना चाहूंगी इमें घर में भी मैं ऐसे नहीं रहूंगी तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट है क्या है तो यह मैंने लिया इसको मैं थोड़ा सा अब मैं वैसा शेप तो नहीं बना पाऊंगी मैं थोड़ा सा टोड़ा काट लेती हूं तो यह मेरे दो सिल्वर फॉयल और यह दा मेरा अलोवेरा जेल जाएगा आइस के नीचे इस तरह से इसको रखना है पंदर मिनिट के लिए अब इसको मैं निकाल लेती हूं ए अंडर आई थोड़ी बहुत हाइड्रेटिंग सी लग रही मतलब थोड़ा अच्छा सा लग रहा वैसे भी अलोवेरा जल अगर लगा अलो अंडर आई में तो वह कुलिंग काम इफिक देता है आपके अंडर आई इस को यह थोड़ा सा मेरे अंडर आई को ब्राइटन अप कर दिया है थोड़ा सा हाइड अच्छा लग रहा है मुझे अडराई में लगाने के बार अश्टंदर तशंदर सा इस तो आपके जो आइस की पॉफिनेस होगी उसको भी रिडियूस कुरो तो यह यहीं पर हमारा यह सारे हैक फेल होते हुए कुछ एक एक्स तहीं जो बादाम वाला थोड़ा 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 सा वह वोग करा वट वह हम यूज में नहीं करेंगे आपको कौन सा है अच्छा लगा कौन सा है सबसे रद्दी सबसे बखवा सबसे पुरा लगा एंड आप इस तरह के और वीडियो देखना जाते हो तो भी कमेंट करके बताओ मिलती हो अपसे नेक्स वीडियो में तिल लेन बबाई आपको करेंगे आपको करेंगे